चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा 0.11 की पावर x है इक्वल में 324 की पावर में आपका y दे रखा है, बराबर में 8 की पावर z दे रखा है। तो एग्जामिनर ने कहा इसे सिंप्लीफाई कीजिए और बताइए कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये तो होगा मेरे पास वन बाय में नाइन की पावर में x हो जाएगा, क्योंकि वन को आप नाइन से डिवाइड करेंगे तो ये वन वन आएगा, रिपीटेड आएगा आपका। इजकल टू में एग्जामिनर कह रहा है ये 18 इंटू में 18 होता है आपका ये, तो ये 18 का की पावर टू वाई बराबर में ये टू की पावर में आपका थ्री और ये जेड हो जाएगा। अब एग्जामिनर ने कहा ये तीनों वैल्यू बराबर है, बट ये बराबर कहाँ पर होगी, किसी ना किसी कांस्टेंट वैल्यू बराबर होगी, तो मैं मान लेता हूँ कि के के पे बराबर है। तो वन बाय में नाइन की जो वैल्यू आएगी वो मेरे पास के की पावर में वन बाय में एक्स आएगा। फिर एटीन is equal to क्या आ जाएगा, के की पावर में वन बाय में टू वाई हो जाएगा। टू is equal to में क्या हो जाएगा, के की पावर में वन बाय में थ्री जेड हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा वैल्यू। तो अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूँ तो ना वन बाय नाइन इंटू में एटीन यानी टू आ जाएगा, ये टू is equal to में कितना हो जाएगा, के की पावर में वन बाय में एक्स, तो मेरे पास ये एज रहेगा प्लस का वन बाय में टू वाई हो जाएगा ये आपका, क्योंकि जब आ, जब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू आएगा और ये इन दोनों का बेस सेम है तो पावर मेरी ऐड हो जाएगी। तो टू is equal to में के की power one by one by x plus का वन बाई टू वाई हो जाएगा, और टू की वैल्यू मुझे पता है तो टू की वैल्यू यहाँ पर रख देंगे, तो ये के की के की पावर वन बाई में थ्री जेड हो जाएगा आपका, बराबर में के की पावर में वन बाई में एक्स हो जाएगा, प्लस में प्लस में वन बाई में टू वाई हो जाएगा आपका। तो इस के से ये के चला गया, तो यहाँ मेरे पास बचेगा वन बाई में थ्री जेड बराबर में वन बाई में एक्स प्लस में वन बाई में टू वाई, यानी कि ये ऑप्शन जो मेरे पास में ए होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।